अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। पाकिस्तान इलेक्शन दो हज़ार चौबीस अभी तक चल रहे हैं चल रहे हैं मैं इसलिए बोल रहा हूँ जबकि आज दस तारीख हो चुकी है, आठ तारीख को इलेक्शन स्टार्ट हो गए थे। चल रहे हैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी तक ग्यारह सीट्स के रिजल्ट्स अनाउंस नहीं हुए हैं। According to the election commission website अभी तक जो है ग्यारह सीट्स के एन ए की जो बड़ी सीट्स होती है उसके रिजल्ट्स अभी तक पेंडिंग है। और ये एक हैरत अंगेज़ बात है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि तीन तीसरा दिन आज हो रहा है, तीसरा दिन चल रहा है आज, और अभी तक रिजल्ट्स अनाउंस नहीं हो सके हैं। इंटरनेशनल मीडिया पे भी एक बड़ा मजाक उड़ रहा है कि ये कैसे ही कैसे ये काम हो रहा है, समझ से बाहर है। उनके भी ये सब बात समझ नहीं आ रही। जबकि जो इलेक्शंस होते हैं, जैसे पिछले इलेक्शंस होते रहे हैं हमारे मुल्क के, मैक्सिमम जो इलेक्शन की जो जैसे पाँच बजे पोलिंग ख़त्म होती है तो बारह बजे तक रिजल्ट्स अनाउंस मैक्सिमम बारह बजे तक रिजल्ट्स अनाउंस मैक्सिमम हो ही जाते हैं। कोई इक्का दुक्का एक दो सीट्स के शायद पेंडिंग रह के वो भी एक दो बजे तक लास्ट रात में वो आ ही जाते हैं। बट इस दफ़ा कुछ अलग ही हुआ है, क्योंकि देखा ये जा रहा था क्योंकि इस वक्त जो लीड पर हैं अभी भी इंडिपेंडेंट हैं, इंडिपेंडेंट्स जिसको सपोर्ट की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, imran khan ने जिनको खड़ा किया था और वो जीते, जबकि imran khan साहब की खुद की पार्टी नहीं खड़ी हो सकी क्योंकि ना उनको पार्टी राइट्स दिए गए और उनका इंतखाबी निशान भी ले लिया गया, तो उन्होंने इंडिपेंडेंस खड़े करे और इंडिपेंडेंस शुरू से ही लीड पे जा रहे थे। अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो बैरिस्टर साहब हैं, बैरिस्टर साहब ने क्लेम किया था कि एक सौ चौहत्तर सीट्स वो ऑल ओवर पाकिस्तान से एन ए की जो सीट्स हैं वो जीत रहे हैं। बट अनफॉर्चुनेट जब ये दो दिन डिलेज जब ये लगे, एक चौबीस घंटे के बाद जो कुछ रिजल्ट्स आए कुछ चेंज हुए, फिर उसके बाद जो चौबीस घंटे बाद जो रिजल्ट्स आए वो चेंज होते गए, यानी रिजल्ट्स चेंज होते गए। जबकि फॉर्म पैंतालीस के हिसाब से लीड पर जो थी वो इंडिपेंडेंट सीट है। इस वक्त जो स्टैटिक्स है, इस वक्त जो सीट्स हैं वो है हंड्रेड हंड्रेड सीट जो है, जो अकॉर्डिंग टू मैं आपको बता रहा हूँ इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के हिसाब से सौ सीटें जो है वो इंडिपेंडेंट्स के पास हैं, सेवेंटी वन सीट जो है pmln के पास है, चौवन जो है आ, आपका पीपल्स पार्टी के पास है, और मज़े की बात ये सत्रह सीटें जो है वो Mqm पाकिस्तान जीत चुकी है। जबकि जो जिस दिन इलेक्शंस चल रहे थे और उस दिन रात तक जो ये एन फॉर्म पैंतालीस के हिसाब से जो रिजल्ट्स बन रहे थे उसमें Mqm कहीं लीड पे नहीं नज़र आ रही थी। बट हाँ, रात में एक चीज़ ये ज़रूर हुई थी कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने एक चैनल को इंटरव्यू दिया और कॉल पे जब उनको लिया गया तो उन्होंने अट्ठारह सीट्स क्लेम की थी कि हम अट्ठारह सीट्स जीत चुके हैं। मतलब उन्होंने पहले ही बता दिया कि हम जीत चुके हैं। सत्रह हो चुकी है, शायद ये जो ग्यारह सीट्स जो पेंडिंग अभी तक रिजल्ट्स रहता है, शायद उसमें से एक सीट और जीत जाए तो ये अठारह भी हो जाएगी, उनकी बात भी सच्ची हो जाएगी। बट उन्होंने पहले से ये चीज़ अनाउंस कर दी थी, जबकि जो फॉर्म पैंतालीस के हिसाब से जो रिज़ल्ट्स जो चल रहे थे तमाम चैनल्स पे, मैं बात नहीं कर रहा, मैं किसी स्पेसिफिक चैनल की बात नहीं कर रहा, उस वक्त तमाम चैनल्स पे, पूरे पाकिस्तान के चैनल्स पे जो रिज़ल्ट्स चल रहे थे उसमें Mqm पाकिस्तान की शायद इक्का दुक्का सीट्स पे ही वो आ, कुछ लीड्स पर थे, बट जब रिज़ल्ट्स आए, रिज़ल्ट्स बिल्कुल चेंज आए और Mqm जीत गई आ, जीत गई। अवाम ने उनको सेलेक्ट किया, आ, मैं उनको कंग्रेट्स करूंगा कि भाई वो जीत गए हैं। बट अब इनको एक और मौका मिला है Mqm पाकिस्तान को, और मैं उम्मीद करूंगा कि इंशाअल्लाह इस दफ़ा जो है कराची के लिए वो सर जोड़ के काम करेंगे और और इंशाअल्लाह कराची जो है वो तरक्की करेगा। इसी तरह जो है एक और बड़ा ही पंजाब साइड पे भी बहुत सारे चेंज देखा गया कि रात तक जो है वो डॉक्टर यास्मीन साहिबा जो है वो लीड पर थी और नवाज शरीफ साहब जो थे वो बड़ा ही बहुत ही ज़्यादा मार्जिन से नीचे थे, जबकि वो उनका अपना हल्का है। बट एंड में जब वही बात आई, जब एक स्टॉप लगा, एक अचानक से कुछ ब्लॉकेज आई हर जगह पे, एक अचानक से स्टॉप हो गया और रिजल्ट्स आना बंद हो गए। और उसके चार पाँच छः घंटे बाद, कुछ कुछ जगहों पे बारह, कुछ जगहों चौबीस घंटे बाद जब रिजल्ट्स अनाउंस किए गए तो वो बड़े डिफरेंट थे। और इंटरनेशनल मीडिया ने भी इस बात को जो है वो बड़ा ही उछाला है कि यार ये कैसे इलेक्शंस हैं कि आ, आपके जो है वो आपने इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी और आपने सारे जो वसाइल बंद कर दिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं दी किसी को, और बहुत सारी चीज़ें इंटरनेट इंटरनेशनल मीडिया पे जो है वो आ रही हैं। और ये वाहिद इलेक्शन है जिसका इतना बड़ा डिले है, अभी तक रिजल्ट्स अनाउंस नहीं हो पाए हैं। तो ये भी एक बड़ा मजाक बन रहा है पूरी दुनिया के अंदर हमारा। मज़े की बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने जब internet services P T A ने बंद की थी तो इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि इससे हमारे वोटिंग पे या वोटिंग काउंट्स पे या हमारे रिजल्ट्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जबकि मैं जब इलेक्शन कमीशन की जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें उन्होंने पी एस की दो सीट्स को अनाउंस किया, उसमें उन्होंने ये बात कही कि भाई जब उन्होंने मीडिया वालों ने जब उनसे पूछा कि सर रिजल्ट्स क्यों नहीं आ रहे, तो उन्होंने ये बात की कि भाई इंटरनेट जो है वो बहुत स्लो है, सिस्टम बहुत स्लो चल रहा है, जिसकी वजह से रिजल्ट्स जो है वो डिले हो रहे हैं। तो जब रिजल्ट्स सिस्टम्स पे डिपेंडेंट थे तो क्या इलेक्शन कमीशन का काम नहीं था कि उस वक्त ही इस बात को इंडोर्स करते और कि ये जो जितने भी आपने नेटवर्क बंद किए थे उसको कहते कि यार ये खुला रहने दो ताकि सिस्टम स्लो ना हो। तो ये भी एक बड़ा ही क्वेश्चन मार्क है उनके ऊपर कि यार जब अगर अगर ये मसला जब नहीं था, क्योंकि उन्होंने खुद ये बात बोली थी कि इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि अगर अगर नेटवर्क बंद भी रहते हैं, टेलीकॉम सेक्टर अगर पीटीए अगर बंद कर रहा है, सिग्नल्स बंद कर रहा है, नेटवर्क इंटरनेट इंटरनेट डाउन कर रहा है, इससे हमारे सिस्टम को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वोट काउंट हमारे मैनुअली होने हैं। तो जब उन्होंने ये चीज़ एग्री की थी। तो बाद में जब उन्होंने जब पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें जो दो रिजल्ट्स अनाउंस किए तो उसमें ये बात बनती नहीं थी उनको ये बात बोलना कि सिस्टम की वजह से और नेटवर्क की वजह से जो है थोड़ा सा रिजल्ट्स में डिले आ रहा है। तो it's it's mean कि वो ज़रूरी था, आपने उस वक्त शायद फ़ैसला लेने में देर करी। बहरहाल इस दफ़ा एक और बड़ी कुछ बड़ी अच्छी चीज़ नज़र आई है कि अवाम जो है, अवाम वोट देने के लिए बहुत निकली। मैं खुद मैं खुद वोट देने जब गया हूँ तो वहाँ पे ख़वातीन का एक बड़ा ही रश देखने को नज़र आया और मुझे ये लग रहा है कि मर्दों से ज़्यादा जो है इस दफ़ा ख़वातीन बहुत ज़्यादा जोश व खरोश से जो है ना उन्होंने वोट दिया। क्योंकि मैं जब गया तो मुझे शायद पाँच मिनट मैक्सिमम लगे वोट देने के लिए। मेरी लड़कों की लाइन में कुछ चार पांच लोग खड़े थे, बट मेरे ही फैमिली की कुछ ख़वातीन हैं जो वो लाइन में ही लगी हुई थी और मुझे आधा घंटा वेट करना पड़ा उनके लिए। तो ये एक बड़ी गुड साइन है पाकिस्तान के लिए। मैं जीत हार को वो नहीं कर रहा कि कौन जीता कौन हारा, आ, ये तो रिज़ल्ट्स बताएंगे, आ, लेकिन ये अच्छी बात है कि अवाम निकली, अवाम ने वोट दिया और इसमें इसमें कोई शक की बात नहीं है। इसमें बहुत बड़ा क्रेडिट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं उनको जाता है, क्योंकि उनकी उन उनकी एक बड़ी कोशिश शुरू से है कि आवाम निकले और वोट दे, जो कि बड़ा मुश्किल कम होता था और लोग जाते ही नहीं थे क्योंकि लोगों को लगता है कि हमारा वोट वेस्ट होगा। और अभी भी लोगों को ऐसे ही लगता है कि कुछ जगहों पे उनका वोट वेस्ट हुआ। सबसे दुख वाली बात यह है कि कुछ ओवरसीज़ पाकिस्तानी सिर्फ पाकिस्तान आए थे वोट देने के लिए और उनके हलकों के अंदर कुछ चीज़ों में गड़बड़ हुई, लीड पे जो है उनके उम्मीदवार जा रहे थे, बट अनफॉर्चुनेटली जीता कोई और। तो ज़ाहिर है ये एक बड़ा डिसहार्ट मोमेंट होता है कि हम किसी के वो अपना अगर वो एक यू एस से आ रहा है, कोई कनाडा से आ रहा है, अर्जेंट फ़्लाइट करके पाँच लाख छः लाख रुपए खर्च करके अगर वो आ रहा है और सिर्फ वोट डालने के लिए कि वो कह रहा है, वो ये समझ रहा है कि ये मेरा हक है कि मैं चूज़ करूं कि इस पाकिस्तान को कौन लीड करेगा। और जब वो ये देखता है कि यार ये तो मेरा मैंडेट जो है वो ज़ाया हो गया या वेस्ट हो गया, तो बड़ा ही ये डिसहार्ट मोमेंट होता है। तो हमें इस चीज़ को सोचना चाहिए कि हम जो है क्या आ, कर रहे हैं और हम नेक्स्ट जनरेशन के लिए क्या चीज़ छोड़ के जा रहे हैं। अच्छा, इन सब बातों के अलावा अभी इस वक्त जो सिनेरियो चल रहा है ना, आ, जो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार है, क्योंकि pti जो है वो ये क्लेम कर चुका था कि फॉर्म पैंतालीस के हिसाब से एक सौ चौहत्तर सीट्स जीत रहे थे, यानी टू थर्ड मेजॉरिटी के साथ वो आ रहे थे, बट अनफॉर्चुनेट रिजल्ट्स चेंज हो गए, चीज़ें चेंज होने लग गई अचानक से। और वो हार गए। एक बड़ी सीट आलमगीर, जो कि अपने हलके के बड़े ही मशहूर हैं और मशहूर भी हैं और काफ़ी काम भी किया उन्होंने, वहाँ से जो है वो वो हार गए। और खुर्रम शेर ज़मान जो कि कोई सोच नहीं सकता था कि वो भी हार जाए, और एक बड़ी लीड पे थे और दूर दूर तक उनके कोई दिख नहीं रहा था, वो भी हार गए। तो अभी मुझे जो आ, आ, कुछ लोगों से बातचीत चल रही है तो मुझे अभी ये चीज़ अभी मुझे पता लगी है कि ये जितने भी उम्मीदवार जो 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 समझ रहे थे जो समझ रहे थे कि उनके पास फॉर्म फोर्टी फाइव है, उनके पास प्रूफ्स हैं, तो वो ये चीज़ हाई कोर्ट में जाके जो क्लेम करने जा रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ का डिसीजन जो है वो चेंज हो जाए, माइट भी हो जाए, और अगर वो राइट पर हैं तो होना चाहिए, अगर वो रॉन्ग है तो बिल्कुल जो डिसीजन इलेक्शन कमीशन ने लिया है वो वहीं रहना चाहिए। बट बट इस वक्त यही चल रहा है कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो समझते हैं कि आ, उनका मैंडेट छीना गया है या उनके साथ ज़्यादती हुई है, तो उन्होंने हाई कोर्ट के अंदर क्लेम कर पिटीशन डाल दी है, उस चीज़ को चैलेंज कर दिया है कि उन वो अकॉर्डिंग टू फॉर्म forty five जीते हुए थे और रिज़ल्ट्स जो है वो चेंज हुए हैं। मसला ये है कि अभी तक हम जो है इस रिज़ल्ट्स पे नहीं आए हैं कि अभी तक हमने जो हमारी जो टोटल सीट्स हैं वो हम अनाउंस नहीं कर सके हैं, जो कि टू सिक्सटी सिक्स सीट्स हैं, जो कि आज अभी तक आज जो आ, हमारी दस तारीख हो गई है और रात हो चुकी है और अभी तक ग्यारह सीट्स का रिज़ल्ट पेंडिंग है। I don't know ये कब तक हो जाएगा, शायद इसी दिनों में हो जाए। बट मज़े की बात यह है कि जो इंडिपेंडेंट्स हैं, जो जीत चुके हैं, जो नेशनल असेंबली में आ चुके हैं, उनके पास तीन दिन है कि वो चूज़ करें कि वो किस पार्टी के साथ खड़े हुए हैं, वरना इनकी जो सीट्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी सारी पार्टीज़ को। तो ये भी एक बड़ा चैलेंज है, हुकूमत कौन बनाएगा। ज़रदारी साहब इस वक्त मीटिंग्स कर रहे हैं। कल कल की अपडेट है कि ज़रदारी साहब जो है नवाज़ शरीफ साहब के साथ उन्होंने मीटिंग की है और शहबाज़ शरीफ साहब ने Mqm पाकिस्तान को भी कॉल पे उनसे उनकी भी बात हुई है खालिद मकबूल साहब से। तो ये मामलात अभी चल रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ, मैं बस एक दुआ ही कर सकते हैं हम हम एज़ अ पाकिस्तानी हम एक दुआ ही यही कर सकते हैं, अल्लाह से हेल्प मांग सकते हैं अल्लाह से ही, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मदद करने वाला तो वही है कि इस मुल्क का जो है, इस मुल्क जो भी इस मुल्क के लिए बेहतर है ना, वो अल्लाह फ़ैसला कर दे, ठीक है। क्योंकि आ, हम काफ़ी सालों से, तकरीबन हमें आठ साल हो चुके हैं, दस साल हो चुके हैं, एक बड़ा ही मुश्किल पीरियड पाकिस्तान गुजार चुका है और आगे भी कुछ मुश्किल मुश्किलात कम होती हुई दिख नहीं रही हैं, क्योंकि जिस तरह की अभी इस वक्त जो सीट्स बनी हैं, वोटिंग वोटर्स आए वो, वोटिंग जो हुई है और जो नेशनल असेंबली में जो असेंबली में जो लोग जिस तरह आए हुए हैं, जिस तरह की काउंटिंग है hundred seventy one fifty four, तो उस हिसाब से भी अभी बहुत ज़्यादा चीज़ें डिस्टर्ब है कि हुकूमत कहाँ बनेगी, मिल के बनेगी, मिल के भी बना लें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है इससे भी। बस सिर्फ एक ही सबका बैठने का जो रीज़न है वो एक ही होना चाहिए, और वो ये है कि मुल्क के मफाद के लिए बेहतर काम करें, अच्छी पॉलिसीज़ लाएँ। जैसे कि मैंने अभी लास्ट podcast के अंदर भी, अक्सर podcast में मैं ये डिस्कस करता हूँ कि हमारी जो इकोनॉमी है वो कैसे बढ़ेगी, और मैं बहुत बहुत सारे कंट्रीज़ की मिसाल भी लेता हूँ। जैसे कि मैंने लास्ट टाइम एक उसका कोरिया का पढ़ रहा था, तो कोरिया और लोएस्ट जी डी पी थी उस कंट्री की, और आज आपको पता है कोरिया वो क्या है और आ, कितना मतलब एक कंट्री है जो तरक्की कर चुकी है। तो उसने अपने आप को एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बनाया, उसने कहा कि भाई इंडस्ट्रीज़ को लाओ, एक्सपोर्ट बढ़ाओ, चीज़ें बढ़ाओ। तो हर कंट्री ने कुछ ना कुछ किया। इंडिया हमारे बराबर में है यार, इंडिया की मिसाल ले लें, मोदी दूसरी दफ़ा सेलेक्ट हुआ, मुझे लग रहा है कि तीसरी दफ़ा भी जाएगा, क्योंकि जिस तरह की उन्होंने पॉलिसीज़ कर दी, जिस तरह के इंडिया में उन्होंने काम कर दिए हैं, ठीक है कुछ चीज़ें जो है वो मुसलमानों के हक़ में बेहतर नहीं हैं होंगी वहाँ पे, बट जो उन्होंने अपनी अपनी नेशन के लिए जो काम किया, मैं वो बात नहीं कर रहा कश्मीरियों के हवाले से उनके डिसीजंस गलत हैं, मुसलमानों के लिए कुछ डिसीजन उनके गलत है, बट एट the and जो मेजॉरिटी की बात की जाए, जो उन्होंने जो अपने मुल्क के लिए, जो इकॉनमी के लिए और जो उसके मुल्क की तरक्की के लिए जो काम किया है, इस वक्त इंडिया भी एक बहुत बड़ा जाइंट बन चुका है पूरी दुनिया में। उनकी I T देखो, बिलियंस ऑफ डॉलर उनकी I T जो पहुंच चुकी है, तो उसके पीछे ज़ाहिर सी बात है एक लीडर का हाथ है जो कि एक टू थर्ड मेजॉरिटी से जीता हुआ है, और जो डिसीजन वो चाहते हैं मुल्क के लिए अच्छा, वो इजीली ले सकते हैं। तो हमारे पास भी ऐसे ही होना चाहिए कि जो डिसीजन मुल्क के लिए अच्छा हो वो हम ईजीली ले सकें, कोई इंटरप्शंस ना हो, कोई चीज़ ना हो, तभी मुल्क तरक्की करता है। तो उम्मीद करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो है हमारे मुल्क को तरक्की दे और ये जो रिज़ल्ट्स आ जाएँ ये हमारे हक़ में बेहतर हों, और जो भी हुक्मरान आए, जो भी आए, पी एम एल एन आए, पीपल्स पार्टी आए, ये सारे सब जो है वो हमारे हमारे ही लोग हैं। अगर पीपल्स पार्टी की बात की जाए तो ये सिंध की पार्टी है, बिलावल साहब जो है इस वक्त लीड कर रहे हैं, is a young he is a young leader. वो भी अगर आ जाए, अगर मुल्क के लिए अच्छा चाह रहे हैं तो welcome है, आए, मुल्क के लिए अच्छा करे। हमें आवाम तो यही चाहती है, आवाम चाहती है कि हमारा मुल्क जो है वो तरक्की करे। अगर पी एम एल एन आ जाती है, नवाज शरीफ साहब आते हैं, पहले ही वो तीन चार दफ़ा जो है वो हुकूमत में रह चुके हैं, वो एक्सपीरियंस्ड हैं, अगर वो आते तो वो भी अगर करे। अगर pti आ जाती है, इंडिपेंडेंट से एक मिल के जो है वो हुकूमत बना लेते हैं, तो वो भी आ जाएँ। They are mostly are जो जितने भी इंडिपेंडेंस हैं मोस्टली are very young और बड़ा यंग के अंदर एक ये होता है कि बड़ा जज्बा होता है, नया नया काम होता है तो नया नया जज्बा होता है, तो अच्छा करने के लिए दौड़ लगा देते हैं वो। तो उम्मीद है कि वो भी अच्छा ही करेंगे इंशाल्लाह, तो हम उम्मीद ही कर सकते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक हम रिजल्ट्स की तरफ बैठे हुए हैं, रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं। ग्यारह एन ए की जो सीट्स हैं उसका रिजल्ट्स नहीं आया है। I don't know कब आएगा, बट आएगा तो इंशाल्लाह अच्छा ही आएगा। बट अभी भी कुछ सीट्स जो है वो क्लेम कर चुकी हैं, चैलेंज कर चुकी हैं अपनी सीट्स को कि भाई ये रिजल्ट्स हमारे सही नहीं है, तो अब वो हाई कोर्ट की तरफ जा चुके हैं। हो सकता है कि चीज़ें दोबारा और थोड़ी सी तब्दील हों, बट जो भी हो मुल्क के लिए अच्छा हो। अस्सलाम वालेकुम।